हेलो फ्यू ओरस अंबॉक्सिंग डे मैं आप सुपका स्वागत है और में हमरान आज मुरे पास बज़ो रिवाइस यह है समसंग ग्लेक्स 825 5G स्मार्फॉन जाद उस तक रिवली लॉंच प्रोडक्ट है समसंग की तरफ से समसंग ग्लेक्स 825 5G स्मार्फॉन और काफी बड ग्लेक्स याट्वाइट 5 5G स्मार्फॉन की बॉक्स कुछ इस तरह किसे नजर आता है और बॉक्स के जारे तरफ यहाब एक लेक्स याट्वाइट लिखा गया है यह ब्लू खलर में बॉक्स के पीचे मिंशन किया गया डिवाइस के बारे में जैसे की सूपर मिलेड डिस् की प्राइस 28,490 लेकिन इससे भी काफी कम कीमत है इसी समसंग लेक्सी 25 5G स्मार्फॉन की जो आगे इस वीडियो में शेयर करूंगा चली सबसे बिले इसी स्मार्फॉन का उन्बॉक्स करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या कुछ है उसे बिले आपने चैनल को स्मार्फॉन है इसके लबा यहां पे एक सेक्शन अब चली फिलहाल इस स्मार्फॉन को देखते हैं यह रहा दूस्तों समसंग लेक्से 25 5G स्मार्फॉन बहुत बड़ी लुक्स के साथ हमें समसंग की दरफ से एक ब्राइब न्यूव स्मार्फॉन देखने को मिल जाता है और काफी अच्छा फीचर्स के साथ में यह स्मार्फॉन है और डिवाइस के जो फास्ट लोग फास्ट इंप्रेशन है काफी कमाल की हापे में देखने को मिल रहा है बैक बोड़ी की तरफ देखा जाए जिसमें ट्रिपल डिया गया है साथ में इनी फ्लाश है और समसंग क साथ में यह स्मार्फोन है डिवाइस के बैक बोड़ी में पॉली खरबड यानि प्लास्टिक बैक बोड़ी दिया गया है डिवाइस के तरफ देखा जाए स्पीकर गेल है टाइप सिपोड है माइक्रोफॉन है 3.5 डिवाइस के साइड में हमें सिम्ट रहा देखने को मिल जाता है और डिवाइस के ऊपर की तरफ देखा जाए नोइस के सिलेशन मेक्रोफॉन है यह जो इसमार्फोन है प्लास्टिक बैक बुरी एंड प्लास्टिक फ्रेम के साथ यह स्मार्फोन आता है डिवाइस के उपर बात करो तो 197 ग्राम की वेट है काफियत तक लाइट वह दूंड ज्रॉटी नीचे कोमेंट सेक्षण पर जोरु बतागे एगर एचा लगा तो प्लीज इस पुड़ी के लिए एक लाइक जूरू कर दीजिए आप चलिए बात करें लगा था इसी स्मार्फोन की नजार आ रहा है सबस्क्तुर्फों एक क्लरफूल डिस्पली है क्य डिवाइस में जो स्क्रीन साइज दिया गया है इसे स्मार्फून के डिस्प्ले है तो देखा जाए बज़र ट्रेंज में एक अच्छा खासा डिस्प्ले यहां पर प्रोवाइड कर दिया गया है इसे स्मार्फून के उपर क्या कुछ इसमें चिपसेट के मामले में इसे स्मार्फून में हमें अलग-अलग वरियंट देखने को मिल जाता है 136 Gb ROM के साथ में और इसी स्मार्टफोन में तीन अलग-अलग color है मेरे पास जो color है यह है blue color इसका लवा ब्लू-black और एक color है और साथ-इसाथ यलो तीन अलग-अलग color में डिवाइस में अवालेवल है और डिवाइस में दो अलग-अलग variant है इसी इस्मार्टफोन के अगर हम बढ़िया रहेगा काफी फास्ट होगा गेमिंग इन स्पीट के मामले में नॉर्मल उसेज के लिए हो हैवी उसेज के लिए हो डिवाइस काफियत तक बढ़िया परफॉर्म करेगा इसी स्मार्फोन की एंड्रोइड वर्जिर के उपर बात करें तो डिवाइस में एंड्रोइड लेटेस्ट यहापे दिया गया है और वन यूआई जो यहापे समसंग का यूजर इंटरफेस है वन यूआई लेटेस्ट यहापे 6 दिया गया है आप जल्य बात करते हैं इसी स्मार्टफून की battery performance के उपर इसी स्मार्टफून में जो battery दिया गहा है 5000 mAh का battery दिया गहा है, यहाँ 5000 mAh का battery इसमें डिया गहा है, चार्थ फार जी का पर आप्ने डिवाइस्व काफी कम वक्त में फुल चार्ज़ कर पाओगी 25 वाट का यहाँ चार्जिंग सपोर्ट दिया गए लेकिन बॉक्स के अदर चार्ज़ार नहीं मिलता याद रिखेगा समसंग की से अदर डिफाइस में आज काली हापे अड़ोप्टर मिसिंग है अड़ोप्टर के प्राइस से रहता है हजार से लेकर 2500 तक यहाँ एक एक अड़ोप्टर लेने में काफ़े खर्चा हो जाता है और समसंग या फिर एपल वाले बोलते है कि इको फ्रेंडली के लिए हम एड़ोप्टर नहीं देते प्लास्टिक ज्यादा हो जाएगा लेकिन कहा इतना ज्यादा प्लास्टिक हो जाएगा बाई साब और इससी स्मार्टफुन की बैटरी प उपर बात करो तो डिपाइंस में 590 मिल्यमपर का बैटरी है और जो बैटरी लाइफ होगा कहीं न कहीं उच्छा बैटरी लाइफ होगा क्योंकि फूल टेबेक अप जाब पाच जदर मिलियमपर का बैटरी में और अब चलिए बात करें ते हैं इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे finger pen scanner है वो यहाँ पे in display finger pen scanner नहीं दिया गया है side monitor finger pen scanner दिया गया है चलिए set करते हैं और देखते हैं किस तरीके से यह काम करता है स्लो होगा या फास्ट होगा यहाँ पे सेट हो चुका है और आप बारी है टेस्ट करने का यहाँ पे देखिए जैसे डश करता हूँ तुरंत डिवाइस अनलोक हो जाता है जो finger pen scanner है बहुत यह फास्ट है एकुरेट है अब चलिए फिलाल बात के लिए थे इसी स्मार्फोन की camera specifications के उपर इसी स्मार्फोन में हमें यहाँ पे थीन camera दिया गया है बैक बोड़ी में जो primary camera दिया गया है फिफ्टी मेगा बिक्सेल आपर चौड एफट एफट पॉट एट के साथ में प्राइमरी के साथ में और था 30 मेगा बिक्सेल का सेलफी camera चलिए कुछ फोरूज क्लिक करते हैं और देखते हैं आउटपूट के साहे और यह देख सकते हो डिवाइस की 30 मेगा बिक्सेल का सेलफी camera बहुत ही अच्छा से डीटेल यहाँ पर हमें नजर आ रहा है रियर के साथ मैंने काफी सारा यहाँ पर आउटपूट जो है रिजाल्ट है अच्छा है खराब नहीं है विडियोग्राफिक को बात करें तो रिवाइस की चो और यह के साथ में फोर के वीडियो आराम से रेकॉर्ड कर पाऊगे थार्टी एंटैनेटी पे तरडी एफपेस फ्रॉंट में भी आप वीडियो आराम स प्राइस है वो है 26,999 पेस यहने अल्मोस्ट 27,000 का यह स्मार्फोन है और इसी स्मार्फोन की जो 8GB RAM and 256GB ROM वेरियंट है उसका प्राइस इंडियार मार्केट में रखा गया है 29,999 पेस यहने अल्मोस्ट 30,000 का यह स्मार्फोन है 30,000 में आपको 8GB 256GB वेरियंट मिलता है तो प्राइस त्रेंच के इसाफ से काफ़ी एक अच्छा हासा डिफाइस है काफी बड़िया फीचर्स के साथ में इंडियार मार्केट में इसी स्मार्फोन को लांच किया गया है ओ उम्मिद है आप सबको यह वीडियो जरू पसंद आएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो के लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं के निच्छे दियेगा है और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा तब त झाल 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 झाल